प्रदेश की HAR NEWS को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में लगे बेल आइकन को दबाएँ और हमारी खबरें आपको कैसी लगी इसका सुझाव देने के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।
लैंड मॉरगेज बैंक झज्जर की एक कार्यकारिणी की बैठक हुई, जिसमें सर्वसम्मति से चुने जाने वाले चेयरमैन अजय धनखड़ व वाइस चेयरमैन ओमवीर सिंह ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। आज बैंक के पदाधिकारियों की एक बैठक हुई, जिसमें यह निर्णय लिया गया, अगर बैंक के चेयरमैन व वाइस चेयरमैन किसान व मजदूर की कोई आर्थिक मदद नहीं कर सकते तो उन्हें इस पद पर बने रहने का कोई भी हक नहीं है। इस बारे में चेयरमैन और वाइस चेयरमैन से जब हमने बात की तो उन्होंने बताया, सरकार की गलत नीतियों के चलते ये बैंक बंद होने की कगार पर है और वह किसी भी प्रकार से गरीब व्यक्ति की मदद नहीं कर सकते। अगर यही हाल रहा तो वह अपने पद पर कैसे रह सकते हैं, इसलिए उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। गौरतलब है, ये बैंक 1904 में स्थापित हुआ था और अब तक ठीक ठाक चल रहा था। इसके द्वारा गरीब मजदूर किसान की आर्थिक मदद की जाती थी, जिससे भी अपने परिवार का भरण पोषण कर सके। लेकिन बैंक के चेयरमैन वाइस चेयरमैन के अनुसार आज बैंक बंद होने के कगार पर है, इसलिए उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। बैंक के चेयरमैन ने बताया कि सरकार से उनकी कई बार बातचीत हुई, लेकिन सरकार ने उन्हें आश्वासन के अलावा कुछ नहीं दिया। आइए बैंक के चेयरमैन और अन्य पदाधिकारियों ने क्या कहा, उन्हीं की जुबानी सुनते हैं।
चेयरमैन साहब बताएँगे आज इस्तीफा दे रहे हैं, कारण क्या है?
सबसे पहले तो मैं संजय जी आपको भी और जितने मेरे किसान भाई, मजदूर भाई, सभी मेरे जिलावासियों को, झज्जर जिला सबको मैं राम राम करता हूँ। इस्तीफ़ा देने का कारण यही है जी कि मैं तीन बार इस बैंक का चेयरमैन रहा हूँ लगातार सर्वसम्मति से, और किसानों ने भेजा मुझे एक, अ, कि उनकी आर्थिक मदद हो सके। और दो योजना हुड्डा सरकार में मैं रहा, कभी ऐसी शिकायत ना किसान ने दी ना कर्मचारियों ने दी। आज स्थिति क्या हो रही है, ढाई साल से जब से ये नया बोर्ड बना है तीसरी योजना में, और कर्मचारियों को वेतन भी नहीं मिल रहा। तो हमारा यहाँ रहने का, हमारा इस पद पे इस गरिमा को समझते हुए तो हमें यही लग रहा है कि हम आज अपना इस्तीफ़ा दे दें, क्योंकि ना तो कर्मचारियों को वेतन मिल रहा है, ना हम किसान की मदद कर रहे हैं। हमने सरकार से कई बार मिलना चाहा, मिले भी कि हमारी सहायता करो, किसान मजदूर बहुत पीछे जा रहा है। और ये बैंक 1904 से आज तक किसानों और मजदूरों का रहा है, ना कि ये व्यापारियों का रहा है, सिर्फ किसान और मजदूर। अगर किसान मजदूर की हम मदद नहीं कर सके तो हमारा इस पद पे रहना हम उचित नहीं समझते।
तो कितने दिनों से पे वेतन नहीं मिल रहा है कर्मचारियों को?
कर्मचारियों को जी हर महीने तीन तीन चार चार महीने से लेट वेतन मिल रहा है। कई कई तो बस परेशानी रहते हैं। तो मैं तो यही, मैं भी सिर्फ मैं ही नहीं, मैं तो चेयरमैन हूँ और हमारे ये वाइस चेयरमैन हैं ओमवीर भाई बैकवर्ड से, ये मेरे साथ कंधे से कंधा, एससी से, सॉरी एससी से कंधा से कंधा मिला के हम भाई जैसे रहे हैं। हमारे साथ जो है डायरेक्टर, ये सारे साथी डायरेक्टर हैं और इनमें जो है ठाकुर भी हैं, जाट भी हैं, सारी हर जाति के वर्ग के हैं, लेकिन हम भाई जैसे रहे हैं, भाईचारा हमने कायम किया है।
तो सरकार
लेकिन इस सरकार ने ना भाईचारा कायम किया, ना जो है किसान को कोई लाभ दिया, इसलिए मैं आज इससे इस्तीफा दे रहा हूँ जी।
तो कारण क्या रहा? सरकार से बातचीत हुई, सरकार ने क्या आश्वासन दिया?
सरकार हमें यही आश्वासन देती रही कि जो है आगे अब बहुत अच्छा चलेगा ये बैंक और ये किसान के हित में रहेगा, जो भी हम फैसला करेंगे कर्जा माफ़ करेंगे, लेकिन सभी उनकी झूठे वायदे पाए, जुमले सिर्फ जैसे चल रहा है ना आज आह्वान, सिर्फ मोदी जी किस कारण जाने जाते हैं, जुमलों के कारण। तो खट्टर सरकार फैल रही जी, इसमें सरकार जो है किसान की ना किसान के ऋण माफ़ किए, ना इनको ऋण दिया, सिर्फ ये उद्योगपतियों को, बड़े बड़े उद्योगपतियों को ऋण देती है और उनको भगा देती है दूसरे देश में, और किसान मजदूर यहीं दबा पड़ा है। हज़ारों किसानों किसान इस सरकार में आत्महत्या कर चुके हैं। आप हर रोज़ देखते हो कोई ना कोई नई खबर। कई जगह आपने देखा है ज़मीन गेहूं कई कई सौ एकड़ ज़मीन जो है गेहूं की फसल बर्बाद होगी, जल गई, कोई मुआवजा नहीं है। मंडियों में किसान बैठे हैं, ना तो खरीदारी हो रही, खरीदारी हो जाती है तो उनकी पेमेंट के लिए बार बार हर रोज़ आते हैं, लेकिन खाली हाथ लौट के जाते हैं। ऐसी जो है किसान विरोधी और मजदूर विरोधी सरकार हमने नहीं देखी जी।
आप बताएँ, आप वाइस चेयरमैन हैं तो आप, आप भी इस्तीफा दे रहे हैं।
हाँ मैं भी इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, क्योंकि पिछली योजना में भी वाइस चेयरमैन था और अब की बार भी वाइस चेयरमैन हूँ। तो हमने सरकार से खूब कोशिश की है, भाई किसान के लिए मदद करो, इस बैंक को आगे बढ़ाओ, चलाना है, हमारे को लोन वगैरह देने में दिक्कत आती है। सरकार ने आज तक कोई भी किसी प्रकार की इस बैंक को मदद नहीं की है। आस्ता आस्ता बैंक जो है बैठता चला गया, सरकार ने कोई मदद नहीं की। फिर उसके बाद हमारा जो कर्मचारी अधिकारी है, तीन तीन चार चार महीने में उसको तनख्वाह मिलती है।
कर्मचारी भी हमारा बहुत परेशान है और जितनी रिकवरी आती है उतनी वहाँ हम जो है एमडी चंडीगढ़ को जो है ना भेज देते हैं। यहाँ खर्चा चलाना मुश्किल हो रहा है, किराया निकालना मुश्किल हो रहा है, हर एक चीज़ की दिक्कत आ रही है। और हमने सरकार से खूब मांग की है कि भाई हमारा ये बैंक किसी तरह से उठाओ चलाओ, लेकिन इस तरफ कोई ध्यान नहीं दे रही।
तो सरकार कह रही सरकार कह रही है कि हम विभागों को ठीक तरह से चला रहे हैं तो क्या विभाग आपका जो महकमा है ठीक तरह से चल रहा है?
नहीं, सरकार का ऐसा कोई आश्वासन नहीं आया हमारे पास। एक तो ये कोऑपरेटिव बैंक है, ये संगठन बैंक है। इस सरकार में कोऑपरेटिव पहले हम जो है ना कोऑपरेटिव डे मनाते थे, कोऑपरेटिव डे मनाते थे और तीन दिन दिन चार चार दिन तक चलता था। इस सरकार में कोऑपरेटिव डे के बारे में ज्ञान ही नहीं है। पिछली कोऑपरेटिव डे था वो नहीं मनाया सीएम ने, अब की बार नहीं मनाया, दो योजना ऐसे निकाल दी। ये कोऑपरेटिव को हाँ सरकारी द्वारा मनाया जाता था और अब ये सरकार कोऑपरेटिव के बारे में जानते नहीं है।
तो सरकार द्वारा मनाया जाता था वो पहले।
अनपढ़ किस्म की ये सरकार है जो कि ये नहीं करती है, कोऑपरेटिव के बारे में जानकारी नहीं है। सर छोटू राम जी थे, उन्होंने कोऑपरेटिव का पूरा ज्ञान था, उन्होंने किसानों के लिए बहुत मदद की, बहुत कुछ आगे बढ़ाया और इस बैंक को भी सर छोटू राम ने ही आगे बढ़ाया था।
आप बताएँ अब नौबत ये आ रही है कि बैंक बंद होने जा रहा है तो क्या कहना चाहेंगे?
ऐसा है, आज का जो हमारे चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का जो फैसला उसका हम स्वागत करते हैं, क्योंकि सरकार की गलत नीतियों के खिलाफ आज इन्होंने ये कदम उठाया है। ये सरकार किसान और मजदूर विरोधी सरकार है। इस बैंक को बंद करने के कारण बंद हो चुका है बैंक, सिर्फ घोषणा होनी बाकी है तो इलेक्शन की वजह से रोक रखा है। इलेक्शन आ गया, इस कारण इस फाइल को ओपन नहीं किया गया, ये बैंक तो बंद कर दिए। अगर इस बैंक को बंद कर दिया, किसान मजदूर जाएगा कहाँ? 1904 से बैंक है किसान और मजदूर के लिए, न कि व्यापारी के लिए। और आज ये सरकार इसको किसान और मजदूर को मारने का काम कर रही है। नहीं, ये जो बड़े बड़े उद्योगपति हैं उनका जो लोन है उनका माफ़ किया जा रहा है, कर्ज कर्जा लेके भाग रहे हैं। अगर इस बैंक की तरफ सरकार ध्यान दे तो किसान और मजदूर खुशहाल होता और ये बैंक आज बंद होने की कगार पर नहीं होता।
तो बैंक बंद हो जाएगा तो किसान मजदूर को जो लोन मिलता था वो लोन नहीं मिलेगा।
बंद हो जाए, बंद हो रहा है, अभी बंद हो रहा है। अब इस चार साल में किसी किसान मजदूर को कोई लोन नहीं मिला। अगर सरकार के पास कोई आंकड़ा हो तो पेश करें। अगर इस चार साल के अंदर और पीछे का आंकड़े हम दे देंगे। अगर इस चार साल में किसी किसान मजदूर को कोई लोन इस बैंक से दिया हो तो आंकड़ा दे दे सरकार। ये तो सरकार मारने का काम कर रही है। एकमात्र बैंक है किसान और मजदूर का, जो सरकार इसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रही और बंद होने की कगार पे है।
आप बताएँ किसान मजदूर को अगर लोन नहीं मिलेगा तो जो आत्महत्याएँ होती हैं उनका डाटा और बढ़ेगा, आंकड़ा बढ़ेगा।
हाँ जी। बिल्कुल बढ़ेगा बिल्कुल बढ़ेगा जी। बिल्कुल बढ़ेगा।
अगर ये सरकार रही तो बढ़ेगा जी,
ये ये ऐसे ऐसे चलता रहा तो और भी डाटा बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। भूखमरी आ गई, किसानों में भूखमरी के कगार पर खड़े हैं। बहुत बुरी हालत है, क्योंकि किसान को और बैंक तो देते नहीं, ज़मीन के ऊपर सिर्फ एक ये बैंक ऐसा था जो किसान को कर्जा देता था, किसान हो, मजदूर हो, कोई भी हो, उसको देता था।
डबल हो जाएगा ये सिस्टम बन गया।
लेकिन इसके सिवा और कोई बैंक, दूसरा बैंक छोटे व्यापारी को भी देता है।
छोटे व्यापारी को भी,
जैसे कोई छोटा व्यापारी मजदूरी करता है, जैसे कोई रेहड़ी लगाता है, छोटी दुकान परचून की दुकान कर रहा है, ऐसे की भी हम मदद करते थे, लेकिन वो सब चीज़ें बंद हो चुकी हैं।
छोटे दुकानदार,
तो अब मदद होनी बंद हो जाएगी।
अब बिल्कुल बंद बंद हो जाएगी, बिल्कुल।
ठीक, आप क्या कहना चाहेंगे?
दस साल चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने राज किया है। किसान और मजदूर को ये नहीं पता लगा कब उसको लोन मिल गया और कब उसका काम चला, न उसने इस आत्महत्या करने की कोई उसकी नौबत आई। और किसान को और मजदूर को बगैर ब्याज जीरो परसेंट के ऊपर लोन चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने किया। चौधरी छोटू राम के बाद अगर कोई किसान और मजदूर का नेता है चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा है।
तो बीजेपी सरकार किसान,
बीजेपी सरकार तो किसान विरोधी और मजदूर विरोधी है, ये तो खाली व्यापारियों की सरकार है। व्यापारियों को कर्जा दे रही है, उनका माफ कर रही है, किसान और मजदूर को तो फांसी खाने लग रही है। इस सरकार के अंदर किसान मजदूर तो फांसी खाने लग रहे हैं और जो हुड्डा साहब ने माफ करा उस पर ब्याज और लगाने लग रहे हैं। कोऑपरेटिव सेक्टर के अंदर चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने किसान और मजदूर का जीरो परसेंट पे लोन कर दिया था, कोई इंटरेस्ट नहीं था। ये सरकार तो ब्याज लगा रही है और इस बैंक को बंद करने लग रही है, तो ये तो चलेगा नहीं काम।
आप आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहता हूँ भाई, जो चेयरमैन साहब हमारे बनाए हैं, इतने अच्छे आदमी थे, हमने सारे ने मिलकर इनको ज़बरदस्ती करते ले आए थे, नदी के नहीं चुनाव नहीं लड़ना चाहते थे। और जो ये आदमी भी यहाँ तंग हो चुके हैं, तो इसका मतलब बहुत ही बुरा हाल है सरकार का, क्योंकि इतने शरीफ आदमी थे, दोबारा ये लड़े नहीं थे चुनाव। हम ले आए, सारे बैंक वाले ले आए, बैंक वाले में भी ये थे भाई अच्छे आदमी लड़ाई लड़ेंगे, लेकिन ये फेल हो गए। तो ये देखो सरकार कुछ है ही नहीं, सरकार नाम की चीज़।
क्या नाम आपका?
सरदार।
आप आज इन्होंने इस्तीफा दिया है, क्या कहना चाहेंगे आप?
कहना यही कारण है कहना सब परेशान है।
हम्म हम्म।
हाँ ठीक।
हम सब।
तो आप इनके साथ हैं?
हाँ हम चेयरमैन के साथ है।
झज्जर से बिजेन्दर के साथ संजय थरान की रिपोर्ट, HAR NEWS हरियाणा।